पहला मैच ख़त्म हो चुका है, Germany ने हरा दिया है Scotland को 5-1 की स्कोर लाइन से। काफ़ी ज़बरदस्त मैच रहा Germany के पॉइंट ऑफ व्यू से और आई थिंक ये एक स्टेटमेंट विन है उनके लिए। पिछले कुछ समय से अगर आप देखें कुछ टूर्नामेंट्स में जहाँ पे अंडरवेलमिंग परफॉर्मेंस रहा है Germany का, एक चीज़ जो उन्होंने मिस की है सारे टूर्नामेंट्स में वो है clinical edge in front of the goal, और वो उनका गोल ना स्कोर कर पाना, चांसेस मिस करना एक बहुत बड़े खतरे की घंटी थी उनके लिए इतने समय से। लेकिन इस मैच में उन्होंने, आप कह सकते हैं कि एक स्टेटमेंट दिया है बाकी सारी टीम्स को कि देखिए हम इतने अच्छे शेप में नहीं होंगे, बट पिछले कुछ समय से हमने फॉर्म पकड़ा है और ये हमारा घर है और आपको अपनी सबसे अच्छी फुटबॉल खेलनी होगी हमको हराने के लिए और ये tournament हमारी सरजमी पे जीतने के लिए। I feel Germany एक ऐसी टीम है जिसको आप कभी भी लाइटली नहीं ले सकते। हिस्टोरिकली Germany एक हमेशा ऐसा अपोजिशन रहा है जो इंटिमिडेट करता ही है अपने सामने वाली टीम को। ऑल्दो सामने आज Scotland थी और हम ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि एक बहुत बड़ा उलटफेर होगा। होस्ट नेशंस जब अपना पहला मैच खेलते हैं ऐसे टूर्नामेंट्स का, तो ये हमने देखा है अक्सर ऐसा होता है कि एक ड्रबिंग ही होती है जो मिनो होता है उसकी, जो ग्रुप में जब वो ड्रॉ होते हैं तो। बट I feel जिस तरीके की क्वालिटी परफॉर्मेंस थी Germany की, रिलेंटलेस परफॉर्मेंस था, सभी ने ही बहुत अच्छे से परफॉर्म किया। और नागल्समैन की जो एक खूबसूरती है, जिस तरीके से वो Musiala, Wirtz, Havertz इस तरीके के प्लेयर्स को खिला रहे हैं जो कि काफ़ी फ्लूइड हैं, मोबाइल हैं फ्रंट लाइन में और कहीं पे भी खेल सकते हैं। फॉर मी Musiala और Toni Kroos में से मैं चुनूंगा एक person for man of the match, कोई एक प्लेयर जो होंगे मेरे मैन ऑफ द मैच वो होंगे Musiala. But Toni Kroos what a legend, नहीं समझ आ रहा कि क्यों रिटायर हो रहे हैं वो। इतनी अच्छी फुटबॉल खेल रहे हैं इस एज में भी, सौ से ज़्यादा पासेस अटैम्प्ट किए, लगभग सारे पासेस उनके सही हुए, चार पांच कुछ चांसेस उन्होंने क्रिएट करे, लॉन्ग बॉल्स निकाली खूब सारी। Almost everyone was on the score sheet. Wirtz से शुरुआत हुई, उसके बाद Musiala ने शानदार गोल स्कोर किया, Havertz को पेनल्टी मिली, Fullkrug की शानदार फिनिश, Emre Can, Emre Can ने भी आके एक गोल स्कोर कर दिया। मैनुअल नॉयर तो दिखे ही नहीं first half में, इतना डोमिनेंट परफॉर्मेंस था Germany का कि मैनुअल नॉयर तो दिखे ही नहीं पूरे first half में, और ऐसा लग रहा था कि शायद Germany के लिए तो गोल में कोई खड़ा भी नहीं है। एक ओन गोल ज़रूर हुआ, लेकिन वो अनलकी थे वहाँ एंटोनियो रूडिगर, और ठीक है मतलब थोड़ा बोर हो गए होंगे <laughs> मैनुअल नॉयर, तो उनको भी कुछ मिला होगा, हाँ चलिए ठीक है कुछ हुआ मैच में। But apart from that one moment जो ओन गोल हुआ रूडिगर का, एक thorough thorough professional performance Germany की। और जैसा मैंने कहा ये स्टेटमेंट विन है। अगर आप देखें 73% पोजेशन ऑलमोस्ट, लगभग दो के एक्सजी पे पाँच गोल स्कोर कर दिए उन्होंने, और बिग चांसेस क्रिएटेड भी कम थे compare to the goals that they scored, touches in opposition box आप देख सकते हैं, तो जिगरा नहीं था बिल्कुल भी।
Scotland की अगर हम बात करें और थोड़ा सा उनको दिलेरी से खेलना था, I know overwhelming हो जाता है ऐसे, क्योंकि एक जब ऐसी टीम आती है जो आप बोलते हैं कि अंडरडॉग है और अगेंस्ट होस्ट नेशन वो खेल रही हैं in a packed stadium in front of a packed crowd, बहुत मुश्किल होता है उनके लिए। लेकिन मैं चाहता था कि थोड़ी सी और दिलेरी दिखाए Scotland, लेकिन वो बहुत ही ख़राब टैकल किया उनके एक प्लेयर ने, उनको red card मिल गया वहाँ से, तो खैर वहाँ से छोड़िए, उसके पहले ही match ख़त्म हो गया था, 15-20 मिनट में ही ख़त्म हो गया था match. But I feel एक बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस थी Germany की, और Germany तो मुझे लगता है कि all the way to the semifinals जा सकती है और मेरे टॉप फोर में तो है ही वो डेफिनेटली। तो देखते हैं क्या होता है। छोटा सा एक पोस्ट match reaction है, बाकी आप मुझे बताइए हमने जो लाइव स्ट्रीम की थी, जो इन स्टूडियो शो किया था ज़ीरो बॉल नॉलेज, वो कैसा लगा आपको? सारे मैचेस के लिए हम ज़ीरो बॉल नॉलेज लेके आएंगे आपकी तरफ। आज साढ़े छः बजे से सारे match शुरू हो जाएंगे, तीन मैचेस हैं आज, तीनों match का हम कवरेज करेंगे और पौने छः बजे हम आ जाएंगे और जुड़ जाएंगे आपसे लाइव। तो प्लीज़ do make sure कि पहला जो match है स्विट्ज़रलैंड हंगरी, उसमें आप हमको ज्वाइन कर रहे हैं। And do let us know in the comment section क्या लगता है आपको Germany के चांसेस क्या हैं यूरो में। डेफिनेटली एक बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस है, स्टेटमेंट है, जैसे मैंने कहा कई बार मैंने बोल दिया है वर्ड स्टेटमेंट, कुछ दूसरा वर्ड <laughs> सोचना पड़ेगा, बट बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस। और क्या लगता है आपको कौन जीतेगा euro? Please do let me know in the comment section. और ज़ीरो बॉल नॉलेज कैसा लगा ये भी बताइएगा। मिलता हूँ शाम को आपसे, till then take care, peace, love you, bye bye.